नमस्कार, मैं हो ससी, आए जार्खन के टोप 25 पर मुख खबर जानते हैं बिद्याले में इतनी बड़ी संख्या में बच्यों की कुरोना संक्रामित होने पस्वास्त विभाग में हकप मच गया है परखन से लेकर जीला तक के पतादिकारी हरकत में आ गया है बच्यों को अवस्यक दवा उपलब्द कराने के बाद बिद्याले के पीछे इस्थित एक भौन में होम आईसोलेट कर दिया गया है विडियो देवलाल उराव अंचल अधिकारी जयवन्ती देवगम तथा परभारी चिकित सा पतादिकारी डाक्टर रंजीत मुर्मू ने बिद्याले का जाजा लिया सभी जाज रैपिट एंटेजन किट से की गई है लेफ टेकनेशियन प्रवीर बेहरा ने कुरोना की जाज की है बतादे परभारी चिकित सा पतादिकारी डाक्टर रंजीत मुर्मू ने कहा है कि पिछले दिनों कस्तूर्बा गांदी अवासे बिद्याले की दो छत्राय कुरोना संक्रवित मिली थी इसके बाद बिद्याले परिसर में कई बचियों के बुखार एवम सर्दी खासे होने के सिकायत मिल रही थी जारखन में मौसम के बदलते मिजाज के कारण लोगों को गर्मी सिराहत है 30 अप्रेल तक गरज के साथ बारिस के आफार है वही 27 अप्रेल तक मौसम को देखते हुए एलो अलर्ट जारी कर दिया गया है ऐसे में घर से बाहर निकलने वक्त सवधानी बरते मौसम बेग्यानी की माने तोया बदलाव साइक्लोयनिक सर्कुलेशन के कारण है सुमवार को भी तेज हवा के साथ हलकी बारिस हुई है परवारी डाक्टर दुस्यंत कुमार राघाओ ने कहा है कि किसान वर्षा जल का लाव लेते हुए गरम खेती की जूताई एवाम गर्मा सबजी जैसी बोधी भिंडी टमाटर बैगन आदी की बुआई के लिए तयार करे हल में हुई बारिस फलदार ब्रिक्षो के लाभकारी है बता दे आने वाले पांच दिनों में गर्मी से आम लोगों को राहत मिलने वाली है किरिशी बिग्यान केंद्र मांडू रामकड के मौसम परवेक्चाक सलसी कांत 14 ने बताया है कि आने वाले दिनों में भी मौसम का मिजाज आम जनों को राहत देने वाला है ज्यारखन के सराई के लाए में 2249 टीचर्स की होगी नियुक्ती कुलहान के सराई के लाए खर्सावा जीले की बिभीनी स्कूलों में रिक्त पड़े सिक्षकों के पद सिक्र भरे जाएंगे चात्रे-चात्राओं के हिसाब से पस्रिजित कर नियुक्ती के लिए राज सरकार को प्रस्ताव भेजा जाएगा इस समध में समानाले सभा कक्ष में सोम और को डी सी अरवा राज कमल के अधक्षता में प्रानविक सिक्षा समीती की बैठाक होई बैठाक में बिद्यार्थियों के हिसाब से कक्षा 1-5, कक्षा के लिए 865 और कक्षा 6-8 के लिए 1374 सिक्षक पतके स्रिजन पर सर्वसमाती से नियुक्ती के लिए बिभा को प्रस्ताव भेजा जाएगा बतादे बैठाक में समीती सेसो के सुझाओ पर कोई बिंदुवार चर्चा की गई बिभिन बिद्याले से प्राप्त प्रस्ताव में तुर्टियों पर चर्चा कर उसे दूर करने का भी निन लिया गया बैठाक में डीडी सी प्रवीन कुमार भी उपस्थित थे बन्ना गुपता मामले में बिजेपी ने की S.I.T. जाच की मांग वही राष्टिये जनता दल और कॉंग्रेश ने पहले पूरे मामले एक निस्पक्ष जाज किराने की मांग की बता दे बिजेपी परदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कॉंग्रेश पर हमला बोलते हुए कहा है कि इस समध में स्वास्त मंत्री बना गुपता पर अब तक करवाई नहीं होना हास्पद है बना गुपता को ततकाल स्वास्त मंत्री के पद से हटा देना चाहिए यदि बीडियो असत निकलता है तो फिर से स्वास्त मंत्री के रूप में बना गुपता की जिमेदारी दी जा सकती है मगर इस समध में कॉंग्रेश नितर राहूल गांधी और प्रियांका वाडरा की चूपी से आचर्य होता है प्रतूल सादेव ने कहा है कि तेजी से वारल हो रहे इस वीडियो के करण जार्खन की छावी धुविल होने की बात कहते हुए कहा है कि मुक्ष मंत्री हैमांस्रेन इस वारल वीडियो की सत्यता की जाच जल्द से जल्द कराए रिमोट वोटिंग मसीन के विरुध में जामो मो जार्खन मुक्ति मोर्चा रिमोट वोटिंग मसीन के उपयोग के पक्ष में नहीं है जामो ने अपनी राय से सोम वार को भारत निर्वाचन आयोग का उगत करा दिया है पार्टी की वर से वरे नेता सुपरियोब भटाचाय ने इसकी जनकारी दी है सुपरियोब भटाचाय ने कहा आयोग द्वारे मिले समाई के अंदर जामो ने अपने पक्स से निरवाचन आयोग का ओगत करा दिया है रिमोट वोटिंग मसीन को अमनी जमाप पहनाने के लिए 16 जनुवारी को दिल्ली में चुनाव आयोग ने कारेसला रखा था कारेसला मेरा इनितिक दलो के समक्ष आरभी एम के उप्योग और इसके परदसन का डेमो भी किया गया था इसके बाद सभी दलो से आरभी एम को लेकर अपने अपने पक्ष के अउगत कराने को कहा था इसी के अनुसार तैस समय में जहामो को अपना पक्ष चुनाव आयोग के समक्ष रखना था बनना गुपता का आसलील वीडियो मंत्री पत से देना पर सकता है इस्थीपा जहारखन के स्वास्त मंत्री बनना गुपता का सोसल मीडिया पर वारल हो रासलील वीडियो कॉंग्रेस की गले की भास बनता नजर आ रहा है मंत्री ने इस मामले में जमसेतपूर के साइवर थाने में परात्मी की दर्ज कराई है इस परकरन ने मुख्य बिरोधी दल भाजपा को निशाना साधने का मौका दे दिया है बता दे हेमंत सरकार में कॉंग्रेस कोटे के मंत्री बनना गुपता को लेकर फिला सतर उटगडबंधन के दलों ने चुपपी साध रखी है जबकि कॉंग्रेस में भीतर खाने खलवली हुई है बारी तोर पर पाक्टिन प्रवक्ताओं को सामने कर रखा है लेकिन भीतर ही भीतर कॉंग्रेस को नुकसान की चिंता सता रही है यही वज़ा हाई कि सोमवार को नई दिली मुख्याले से परदेश कॉंग्रेस परभारी अमिनास पांडे ने इस मामले की जनकारी वर्ये नितावसो लिहाई कोडर्मा में पूलिस वयन और कंटेनर की टकर में एक पूलिस कर्मी की गई जान दरजन भर पूलिस कर्मी घायाल रांची पटना एनेच 31 के उरोवा गौरी नदी पूल के पास सोमवादो पर करीब 12 बजे एक पुलिस वैन और कंटेनर के जवर्जस सीधी टकर हो गाई इस विशन टकर में करीब एक दन पुलिस कर्मी घायर हो गाई जबकि एक जवान गनेश बगत की मौत हो गाई इस दुरगटना में घायल एक अने पुलिस कर्मी के हालात काफी गंभीर बताई जा रही है इसके अलावा अने जवानों को भी गंभीर चोटे आई है जिसन का अस्पताल में इलाज चल रहा है दुरगटना के बाद वाहन में फसे कंटेनर ड्राइबर को काफी मकसद के बाद बाहर निकाला जा सका जनकारी के अनुसार कोडारमा पुलिस लाइन के करीब एक दरजन पुलिस कर्मी पुलिस वेन पर सवार होकर पुलिस लाइन चंदवारा लोट रहे थे पूलिस के सभी जवान थी लेयर डेम ओपी छेतर में ईद के मोके पर सांती बेवस्था कायम रखने के लिए तैनाद किये गए थे सरजु राय ने बताया बन्ना गुपता के साथ वारल बीडियो वाली महिला के बारे में स्वास्त मंत्री बन्ना गुपता का कथित असलील वीडियो चेट वारल होने के बाद इस मामले पर रायनित्ती गरम है नेताओं के तरह तरह के बियान आ रहे हैं वहाई हर किसी के मन में यह भी जिग्यासा है कि आखिर बन्ना गुपता के साथ वीडियो चेट में दिखने वाली वा महिला कौन है बता दे बन्ना गुपता की बिरोधी बिधायक सहजुराय ने इससे परदा हटाया है उन्होंने ट्वीट करका एकिस्वास मंत्री का 17 अप्रेल को आधी रात में जिस महिला के साथ असलील फ्रेम लाल करते हुए वीडियो वारेल हुआ वा जमसेदपूर के एक फरनीचर हाउस में काम करती है उसके मालिक बन्ना जी के साथ समाजवादी पार्टी में थे जो फिलाल भाजपा में है जमसेदपूर पुलीस उस लड़की को सुरक्षा दे हजारी बाग में सेंटर ओफ एक्सिलेंस चैन के लिए खिलाडियों ने दिखाया दम जारखन खेल प्राधी करण के तत्वधान में सेंटर फोर एक्सिलेंस फुटबॉल के लिए सोल्ला से 22 वरस तक के बालक एमपाल का खिलाडियों का दो दिवसे चैन करजन एस्टेडियम हजारी बाग में सुरू हुआ इसमें हजारी बाग रांची रामगार बोकारो, गिरीडी, चतरा, खोटी, गुमला, धनबाद, सराय के लकुडर्म, लोहतक गाज, जिले के खिलाडियों ने भाइलिया राज्येपाल से मिले मुख्य नैधिस राज्येपाल सिपीर अराकिष्णन से सोमवार को जारखन हाई कोट के मुख्य नैधिस नैमूर्ती, संजय कुमार मिष्णे ने राजभवन में मुलकात की राजभवन के अधिकारिक सुत्रों ने बताया है कि या सिष्टा चार भेट थी इड़ी ने राज्ची के पूर्व डिसी छवी रंजन से दस घंटे की पुष्टाश इड़ी करयाला गेट के पास पत्रकारो ने उनसे सवाल पुछे लेकिन वा गाड़ी में बैठे रहे और बिना जबाब दिये अंदर चले गए इसके बाद E.D. के अधिकारियों ने उनसे पुष्टाच शुरू की जमिन घुटाला मामले में E.D. ने तीसरी बाहर रांची के पुर्व डिसी छवी रंजन को समन भेज कर पुष्टाच के लिए बुलाया है बता दे छवी रंजन रात आठ बच कर 41 मेट पर पुष्टाच के बाद बाहर आए जारखन की पंचायती राज संस्थाओं बनेंगी मजबूत राश्ट्रिये पंचायती राज दिवस को लेकर 21 अप्रेल से 24 अप्रेल तक पंचायत अस्तर पर कारकरमों का उजन किया गया इधर जारखन बिधान सभा की टीम सेक्षिनिक ब्रहमन पर केरल गई थी केरल के अनुभाव से जारखन की पंचायती राज संस्थाओं को मजबूत किया जाएगा ब्रहमन दल में विधायक सर्जु राय, बिनोद सिंग, समीर, मोहनती, अमित मंडल, सिल्फी नहातिर की, मथुरा महतो, लंबोदर महतो, एवं पंचायती राज बिभाग की निदेशक, नीशा, उराव सामिल थे बतादे राश्ट्रिये पंचायती राज दिवस के आउसर प्रदिनांग, 21 अप्रेल से 24 अप्रेल तक ग्राम पंचायत अस्थानिये सतत विकास लक्ष के अंतरगात, विशेवार करक्रम का आउजोन किया गया बिजली विभाग का वन टाइम सेटलमेंट इसकीम से उदासीं, जरकन बिजली वित्रन निगम इन दिनों राज सरकार के निर्देश पर वन टाइम सेटलमेंट समंधी योजना चला रही है, इसके तहट 31 दिसंबर 2022 तक जिन उभखताओ का बकाया बिजली बिल है, उनके हरकन बिली वित्रन निगम इन दिनों कैमप लाया कर वुज़ताओ का वन टाइम सेटलमेंट का लाब देने में जुटी है, मगर सरकार की स्योजना के प्रती वुज़ताओ को उधासींता साप चलक रही है, बतात दे सोम वार को लगे बिली विभा के कैमप में कि कंजूमर को इस से कोई मतलब नहीं है धनबाद में बढ़ते परदूशन को लेकर हाई कोट गमभी जारखन हाई कोट ने धनबाद सहर में बढ़ते वायू धानी एवं कोईला परदूशन के रोक्ताम को लेकर दायर जानी त्याज क्या पर सुनवाई की चिफ जस्टिस जानना चाहा एक धन्माद में बढ़ते परदूशन की रोकने के लिए और क्या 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 कदम उठाया जा सकता है उसके लिए बोट के पास क्या योजना है सपत पत्र के माधम से कोट को आउगत कराने का निर्देश दिया गया मामले की अगली सुनवाई के लिए खंट पि ने गंबिता से लिया है ऐसे संकेत मिल रहे है कि सुमवार देर साम तक उनके खिलाब कॉंग्रेस पार्टी की ओर से सक्त करवाई हो सकती है जारखन कॉंग्रेस के परभारी विनास पांडे ने पूरे घटना क्रम की जनकारी आला कमान को दे दी है वही जम सेथ पुलिस ने बताया है कि पार्टी आला कमान को पूरी रिपोर्ट भेज दी गाई जारखन परदेश कॉंग्रेस के परभारी सिरी पांडे पार्टी के वर्ये नेताओं को इस मामले सहुगत करा रहे है पार्टी ने मंत्री की इस हरकत को कमिता से लिया है चार्चा है कि पार्टी बना ग कुपता का घिरा स्वास्थ विभाग में कारण रात MPW स्वास्थ कर्में अपनी मांगों के समर्थन में 24 अप्रेल से चरन बद अंदोलन शुरू कर दिये हैं संग के अध्यक्स पवन कुमार और महा सचीव मंगल हम्रम ने ग्यापन सोब कर इसकी जनकारी मुख्यमंत्री स्व स्वास्थ विभाग समयत विभागी अधिकारियों को दे दी है पताद संग के निताओं का कहना है कि 22 समाच को संगर्ठन ने अपनी विभीन मांगों को विभाग और सरकार कर समक्ष रखा था लेकिन इस पर अभी तक पहल शुरू नहीं हुई है इसे लेकर स्वास्थ कर्म मांग पत्र सोपेंगे जारखन के पास नहीं कोरोना भैक्सीन केंद्र से की गई थी मांग जारखन में एक माह से अधिक समय से कोविड टीका करन पूरी तरह से ठप है सभी जीलों में बनाये गए टीका केंद्र बंध है टीका लेने वाले लोग केंद्र से वापस लोट रह सबसे अधिक परसानी बुस्टर डोज लेने वालों की है उनका बुस्टर डोज लेने का समय काफी पहले आ गया है लेकिन टीका करन नहीं होने से वे बुस्टर डोज नहीं ले पा रहे है या इस्तिती तब है जब राज में कोविड संक्रमन एक बार फिर से बढ़ रहा है त लेकिन एक अप्रेल से इसकी उपलावदता सुने हो गई है ग्रीह मंत्राले ने जार्खन सरकार के एस्पी रैंग के अधिकारियों को प्रतिन्युक्ती पर भेजने का किया अनुरोध राश्टरिये अनुसूचित जन जाती आयोग एनसी एस्टी में एस्पी रैंग के इक चूक और योग आईपियस अधिकारियों के नमांकन की मांकी गई राश्टरिये अनुरोध है कि उप्रोग्त पद का प्रचार प्रसार करे और विशय पद के लिए उनकी उपायुक्त का आकलन करने के लिए इक चूक और पात्र आईपियस अधिकारियों के नमांकन जल वाशनिक नियंत्रन को लेकर दायर जनहित याज का पर सुनवाई की। परसासन की सजकता से सोमवार को दो नबालिक बच्चिया परिनए सुत्र में बंदरे से बच गई है। परसासन की सजकता से बच्चियों के माता पिता वो अभिभाकों खिलाप कानूनी करवाई की चतावनी दी और साधी रद कराने का आदेश दिया है। पुलिस में के लोग हैं और पुलिस की नजरों में समाज के लिए खतरनाक भी हैं।